नश्कार दोस्तो मैं हूँ डोक्टर मरीशकारी आपका अपने योट्यूब चैनल हेल्दी सब्सक्राइबर्स पर स्वागत करता हूँ दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अर्णिका ओयल के बारे में दोस्तो इसे बहुत सारी कंपनी बनाती है वैसे तो लेकिन खास तोर पर इसका SBL कंपनी का सबसे ज़्यादा ओयल यूज किया जाता है दोस्तो इस वीडियो में हम इसके यूजिस बेनेफिट्स की बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि इसका लगाने का तरीका क्या रहता है और उसके क्या रिजल्ट्स रहते हैं इसके लिए दोस्तो इसके साथ की सफेद बालो को भी काला करने में मदद करती है चलिए दोस्तों जानते हैं कि इसमें कौन सी ऐसी homeopathic medicines इसके लावा ओर डाली गई है दोस्तों इसमें सबसे पहली दवाई डाली गई है थूजा थूजा बहुत effective दवाई रहती है डेंडर्फ को हटाने में और बालों की strength के लिए अगली दवाई जो इसमें last डाली गई है वो है जोबोरंडी जोबोरंडी हमारे बालों को काला करने में मदद करती है यानि ऐसमें सफेद बालों को होने से बचाती है दोस्तों इसके uses की बात किये जाए तो इसे दिन में 2-3 बार use किया जा सकता है या फिर दोस्तों राज की समय आप इस oil से massage कर सकते हैं और सुबह उठकर नहाने के time अरणने का शंपू से wash कर सकते हैं इससे आपको better results मिलेंगे दोस्तों ये herbal hair oil है यानि इसका कोई side fact नहीं है natural इसमें सारी homeopathic medicines डाली गी है mother tincture form में डाली गई है और ज्यादा कोस्टली भी आपको ये नहीं पढ़ता है लगबग 100 उपे के अंदर market में असानी से आपको मिल जाता है दोस्तों इसे घर में सब यूज कर सकते हैं males में भी काम आता है females में भी काम आता है और बच्चे भी से यूज कर सकते हैं दोस्तों ये तेल लगाने से बच्चों की और बढ़ों की सब की scalp में density बढ़ती है hair fall में काम आता है ये तेल और साथ में दोस्तों अगर आपके बाल सफेद हो रहे हों तो उनको काला गरने मदद करता है हमारे जो scalp होता है उसको उसमें blood circulation बढ़ाने में मदद करता है दोस्तों अगर आप बालों की समस्या से लंबे समय से पीडित हैं और आप इसका homeopathic treatment चाहते हैं तो दिए गए वोटसप नमबर पर हमसे संपक कर इलाज या सला ले सकते हैं वीडियो देखने के लिए धन्यवाद चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे रिजल्ट्स भी देख सकते हैं आप एर फोल में